Hello students, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ बेटा सभी अच्छे होंगे और अपना ख्याल भी रख रहे होंगे। तो बेटा आज हम करने जा रहे हैं अपनी वर्कशीट नंबर फोर्टी सेवन, ठीक है। साइंस सब्जेक्ट की है बेटा, '9th क्लास की है और 21 तारीख की है, इंग्लिश मीडियम में है, ओके। जिसमें हमारा चैप्टर चला हुआ है बेटा टिश्यू, उसमें आज हम पढ़ेंगे एपिडर्मिस क्या होती है, ठीक है। तो ज्ञान पूछ रहा है जिज्ञासा दीदी, how are the plants able to protect themselves, तो वो अपने आप को किस तरीके से प्रोटेक्ट कर पाते हैं किसी भी मतलब कि एनवायरनमेंट से या किसी भी जीव जंतु से या और भी चीज़ों से, ठीक है। तो वो बताती है ज्ञान, plants have protective tissues for this purpose. तो उनके लिए मतलब उसके लिए उनके पास क्या होते हैं, प्रोटेक्टिव टिश्यूज़ होते हैं। The entire surface of the plants is covered by this tissue, ठीक है। और जो एंटायर सरफेस होता है प्लांट्स का, मतलब पूरा कंप्लीट प्लांट क्या होता है, इससे ढका हुआ होता है, ठीक है। Their main task is to protect the parts of plant, जिसका मुख्य कार्य क्या होता है बेटा, पौधों के सभी भागों की रक्षा करना। They are also simple tissues, ठीक है। तो बेटा ये भी क्या होते हैं, एक तरीके के सिंपल टिश्यूज़ होते हैं, but their function is different from supportive tissues. तो लेकिन इनका जो फंक्शन होता है बाकी जो सपोर्टिव टिश्यूज़ होते हैं बेटा उनसे अलग होता है। दीज आर थ्री टाइप्स, ये तीन तरीके के होते हैं, एपिडर्मिस, स्टोमेटा और कॉर्क, ठीक है। तो पहले बारी बारी से पढ़ेंगे, पहले पढ़ते हैं हम एपिडर्मिस, ठीक है। तो all the parts of the plant like flower, leaves, stem और outer layer of the roots are covered by an external layer is called epidermis. तो इन सभी के ऊपर बेटा एक एक्सटर्नल लेयर होती है, फूल हो गए, पत्ती हो गई, तने हो गए या जड़ हो गई, इन सब के ऊपर एक भारी परत होती है जो कि क्या कहलाती है, एपिडर्मिस कहलाती है, ठीक है। तो बेटा देखो जो ये दिख रही है आपको, ये परत क्या है, एपिडर्मिस है, जो बाहरी परत है, ठीक है। ऐसे ये अंदर भी पाई जाती है, लेकिन जो भारी परत की बात कर रहे हैं हम, तो ये क्या है, एपिडर्मिस है, ओके। अब एपिडर्मिस के ऊपर भी एक और परत होती है बेटा, बहुत ही पतली सी, जो एपिडर्मिस ही बनाती है, वो क्या कहलाती है, क्यूटिकल कहलाती है, ठीक है। और दूस-, कुछ पौधों में ये क्या कहलाती है, क्यूटिन कहलाती है। वो हम पढ़ेंगे कि कहाँ ये क्यूटिकल कहलाती है और कहाँ पर क्यूटिन। तो most of the cell are usually flat, तो कुछ जो सेल्स होते हैं बेटा वो फ्लैट होते हैं इसके, देखो इस तरीके से है, हमने बाकी इस तरीके के सेल पढ़े थे, ये फ्लैट होते हैं इस तरीके से, ठीक, ठीक है, चपटे, ओके। अब their outer cell wall is thicker than the inner wall. अब बेटा जो इनका आउटर सेल वॉल होता है वो ज़्यादा थिक होता है इनर सेल वॉल से, ठीक है। Epidermis cell of the aerial part produce the layer known as cuticle, ठीक है। तो जो एपिडर्मिस सेल होता है बेटा उसका एरियल पार्ट जो है एक लेयर प्रोड्यूस करता है, ये वाली जो मैंने अभी बात की थी, जो इसका एरियल पार्ट यानी कि ऊपर वाला, ठीक है, जो हवा में होता है, ये क्यूटिकल बनाता है, एक तरीके की परत बनाता है जिसको हम क्यूटिकल बोलते हैं। ये क्या करता है, which often सीक्रेट ए वैक्सी, ठीक है, जो क्या करता है बेटा, एक वैक्स को सीक्रेट करता है। Water resistant substance is called कोटल cutin, ठीक है। और जो बेटा वो इसको रोकता है, जो क्या करता है, देखो ये लेयर बनाई एक, ये लेयर के अंदर एक मतलब कि एक वैक्स टाइप की सीक्रेट होती है, एक मटेरियल सीक्रेट होता है जिसको हम मोम बोल देते हैं, वैक्स बोल देते हैं, ठीक है। ये क्या करती है, ये इसकी सतह को चिकना बना देती है, जिससे इसके ऊपर पानी आएगा तो बेटा वो रपट जाता है, अंदर नहीं जाता और अंदर से बाहर भी नहीं आ पाता, ठीक है। तो ये क्या करती है, पानी को आने और जाने से रोकती है, वेस्ट होने से। It is more prominent in the aerial part of desert plant. और ये ज़्यादातर कहाँ पर पाए जाते हैं बेटा, क्यूटिन, जो वैक्सी तरीके का जो ये जो मटेरियल वैक्सी वाला होता है, ये सबसे ज़्यादा कहाँ पर पाया जाता है, जो डेजर्ट में प्लांट्स पाए जाते हैं। ऐसा नहीं है हर पौधों में पाया जाएगा, लेकिन ये उनमें पाया जाता है। कुछ पत्ती देखी होंगी आपने, बहुत ज़्यादा चिकनी होती है और कुछ खुरदरी होती है। तो जिनमें क्यूटिन होता है वो होती है चिकनी, ठीक है। वो क्या करती है, बाहर से और अंदर से पानी को बाहर और भीतर नहीं जाने देती, ठीक है। This provide the protection against the loss of water, mechanical injury and invasion, ठीक है। अब ये क्या कह रहा है बेटा, ये क्या करता है, ये पानी का लॉस को बचाता है, पानी के, ठीक है। मतलब कि अब तुम देखोगे पत्तियाँ धूप में रहती हैं तो बेटा ये पानी को क्या करती है, वाष्पीकृत करती है पत्तियों से, तो ये इसको रोकती है, कम से कम हो पाता है इससे, ठीक है। और कोई चोट फोट इसको लगे या कुछ भी किसी चीज़ से, तो उससे भी इसकी बचाती है, उसको भी रक्षा करती है। और इन्वेजन बाय पैरासिटिक फंगी, इसका क्या मतलब है, घुसना, इन्वेजन मतलब घुसना। इसके अंदर चिकनी सतह होगी तो बेटा जल्दी से कोई भी जो पैरासिटिक फंजाई होती है, मतलब सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, वो इसके अंदर एंटर नहीं कर पाते जल्दी से, ठीक है। अब इसका और कार्य क्या है, cuticle of epidermis control the transpiration, ठीक है, यानी कि वाष्पोत्सर्जन को रोकती है, जो पानी है वो बाहर जाता है पत्तियों से, उसको रोकती है। फिर नेक्स्ट क्या है बेटा कि epidermis cell of the roots absorb water with the help of the hair, ठीक है। जो एपिडर्मिस सेल है बेटा, उसके क्या करते हैं, जो रूट में होते हैं, ये रूट है, इसके जो भारी परत है इसमें भी एपिडर्मिस है, इसके भारी एपिडर्मिस में क्या होता है बेटा, ये पानी को ऑब्जर्व करने का कार्य करती है। पत्तियों में तो क्या हो रहा था, ये रोकने का कार्य कर रही थी पानी को, और इसमें ये ऑब्जर्व करने का कार्य कर रही है, ठीक है। और इसके लिए इसमें छोटे छोटे बाल रोए होते हैं, आप देखते होंगे जड़ों में बेटा, आपने गाजर की में भी देखा होगा, इस तरीके से गाजर होती है, तो इनके भी आगे छोटे छोटे बाल होते हैं, तो इन बा, ये बाल क्या करते हैं, इसकी सतह को बढ़ा देते हैं, सरफेस को, जिससे ये पानी को ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जर्व कर सके। Roots hair increase the water absorption capacity of the hair, ठीक है। तो जो ये छोटे छोटे बाल होते हैं ये क्या कर देते हैं, इसकी वाटर के एब्जॉर्प्शन की कैपेसिटी को बढ़ा देते हैं कि कितना ज़्यादा वो पानी एब्जॉर्ब कर सकेगी। अब हम दूसरा पढ़ते हैं बेटा प्रोटेक्टिव टिश्यू, दूसरा क्या है, स्टोमेटा, ठीक है।
इसमें क्या है, epidermis layer of the leaves have tiny pore. जो एपिडर्मस लेयर है बेटा, हमने क्या कहा था, सभी भागों की भारी परत में क्या होता है, एपिडर्मस, ऐसे ही पत्ती वाली में भी पाएगा। अब इस पत्ती वाली जो भारी परत है बेटा, इसमें एक और चीज़ होगी, छोटे छोटे से ये ऐसे पाए जाते हैं पोर, यानी कि छिद्र पाए जाते हैं, और इनको क्या बोला जाता है, स्टोमेटा बोला जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर इनका कार्य क्या होता है, these pores are surrounded by the kidney या beans like small cells called guard cell, ठीक है। These cell control the opening and closing of the stomata. अब क्या बोला है बेटा इन्होंने, देखो यहाँ पर देखो, पहले तो आप पत्ती को बड़ा करके देखोगे तो वो कुछ इस तरीके की लगेगी, ठीक है। अब इसमें क्या है, हम इसमें से एक छोटा सा भाग ले लेते हैं, हमने ये वाला भाग ले लिया। अब बेटा देखो ये है, इसमें क्या होता है, ये आपको बीन या सेम के आकार की दिख रही होंगी, ठीक है। ये जो बीन या सेम के आकार की दिख रही हैं, किडनी जैसी दिख रही हैं, ये इसकी क्या करती है, रक्षा करती है, इसलिए इनका नाम क्या है, गार्ड सेल, ठीक है। तो हिंदी में बोलते हैं रक्षी कोशिकाएँ। अब गार्ड सेल का मतलब क्या है कि जैसे ही हमें पानी की ज़रूरत होती है या फिर मतलब कि वायु की, ऑक्सीजन की, कार्बन डाइऑक्साइड की ज़रूरत होती है तो ये खुल जाते हैं, ठीक है। इनके बीच में ये छिद्र बन जाता है, लेकिन जब ज़रूरत नहीं होती तो ये द्वार बंद हो जाते हैं, जैसे गेट बंद कर लेते हैं ना, इस तरीके से बंद हो जाते हैं, तो फिर पानी जो है बाहर नहीं जा पाता, ना ही कोई गैस बाहर जा पाती है ना आ पाती है, ठीक है। और ये कंप्लीट क्या कहलाता है, स्टोमेटा कहलाता है। ये दोनों गार्ड सेल कहलाते हैं, और जो इसके बीच का स्थान है वो क्या कहलाता है, पोर कहलाता है, ठीक है। ये एपिडर्मस है, ओके। अब बेटा नेक्स्ट देखो, यहाँ पर the function of stomata is to exchange the gases C O two O two from the atmosphere. तो ये क्या करते हैं बेटा, ये मतलब कि जो स्टोमेटा होता है, ये जो छिद्र है, इसको क्या बोला गया है बेटा, स्टोमेटा बोलते हैं हम, ठीक है। अब ये स्टोमेटा जो है ये क्या करता है, एक्सचेंज करता है सी ओ टू और ओ टू का। जब हम, जब इसमें प्लांट में फोटोसिंथेसिस होती है तो ये भोजन बनाते हैं, उसमें क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है, सी ओ टू ये बाहर, बाहर से लेता है, ओ टू छोड़ता है, तो यहीं से वो हो पाता है, ठीक है, एटमॉस्फेयर से। और दूसरा काम, they also help in transpiration. और बेटा जब ये ओपन होंगे तो इससे क्या होगा, ट्रांसपीरेशन भी होगा, यानी कि पानी जो है वाष्पीकृत हो जाएगा, इवेपोरेट हो जाएगा यहीं से ही, ओके। तो ये यहीं से ही ट्रांसपीरेशन होता है, यहीं से ही क्या होता है, गैसों का आदान प्रदान होता है। तो स्टोमेटा का आपको पता चल गया, दो कार्य होते हैं। अब नेक्स्ट बेटा कोर्क पढ़ते हैं, इसको कैम्बियम भी बोलते हैं, ठीक है। ये क्या होता है बेटा, यहाँ पे देखो, आपने ये देखा होगा, ये पेड़ की ये भारी परत को हम छाल बोलते हैं, ठीक है। लेकिन इसकी जो अंदर वाली परत है इसको हम बोलते हैं कोर्क। ये भी धीरे धीरे छाल बनती चली जाती है जैसे जैसे पौधा बड़ा होता है, लेकिन जो इस बाहर वाली परत से जो नीचे होती है इसी को बोलते हैं हम cork. As the plant grow older, जैसे कि पेड़ बड़ा बड़ा होता जाता है, the tissue on the outer layer of the roots and stems become hard and convert it into cork, ठीक है। तो इसके जो भारी लेयर के अंदर बेटा रूट्स के भी और स्टेम के भी अंदर ये हार्ड बनते चले जाते हैं और किसमें कन्वर्ट होते चले जाते हैं, कोर्क में। जैसे आपने देखो बेटा, आप छोटे पौधों को देखते हो तो इनकी ये जो तने होते हैं ये बहुत सॉफ्ट होते हैं, लेकिन जैसे पेड़ बड़ा होता जाता है तो ये हार्ड होते जाते हैं, ठीक है। और जो इनकी भारी लेयर है, मतलब इस तरीके की इसमें लेयर बनती चली जाती है, ठीक है। ये ऐसी है, लेकिन आप इसको ऊपर से काट के देखोगे तो आपको कुछ इस तरीके के दिखाई देंगे ये, ओके। इन्हीं को बोला जाता है कोर्क। ये लेयर पे लेयर होती है और, ठीक है। This produce a multi layer outer covering known as the bark of a plant. और बेटा ये धीरे धीरे किसमें बदल जाती है, बार्क में बदल जाती है, कोर्क। अब due to the deposition of suberin a chemical substance produce by the tissue. तो बेटा जो ये लेयर है, ये जो, ठीक है, ये लेयर थी हमने कोर्क पढ़ी, इसके अंदर एक सुबेरिन नाम का केमिकल जो है रिलीज होता है, ठीक है, बिटवीन दी सेल, सेल्स के बीच में। The cell wall become thick and no intercellular space is left between them and cell become dead, ठीक है। तो क्या होता है बेटा, अब जो ये केमिकल रिलीज हो रहा है ये क्या कर देता है, इसको मोटा बना देता है और इसके बीच में कोई भी इंटरसेल्यूलर स्पेस नहीं छोड़ता। मान लो कोई ऐसे है, तुमने इस तरीके से ये स्पेस भर दी है, रंगोली बना रहे हो और बीच में तुमने कुछ ऐसा मटेरियल डाल दिया कि ये सारा कवर कर दिया इसने, तो इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, पूरी भर जाएगी। ऐसे ही ये भी क्या होता है बेटा, कंप्लीट भर जाता है और इसकी वजह से ये हार्ड हो जाता है, ठीक है, इस मटेरियल की वजह से, और कोई स्पेस नहीं बचता, तो इसकी वजह से ये डेड बन जाता है, क्योंकि इसके अंदर ना तो हवा आती है, ना जा पाती है, ना पानी अंदर जा पाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, ये डेड हो जाता है, ठीक है। तो इसीलिए जो बार्क होती है उनकी कोशिकाओं को हम मृत कोशिकाएँ बोलते हैं, मतलब कि डेड सेल्स बोलते हैं। अब सुबेरिन करता क्या है, suberin make the bark and cork impervious to the gas and water. Impervious मतलब ना तो ये अंदर जाने देता है इसको, गैसेस को और वाटर को, और ना ही बाहर जाने देता है, ठीक है। And thus it protect the plant from jerk and wound. और इस तरीके से ये क्या करता है, इसमें किसी भी तरीके का कोई जो जर्क होता है, मतलब कि कोई चोट ज़्यादा जल्दी से अचानक से नहीं होती, हमें बहुत ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है इसको हमें काटने के लिए या छीलने के लिए, ठीक है। वो इसीलिए क्योंकि इसके अंदर क्या होता है, सुबेरिन, ठीक है, और ना ही इसमें जल्दी से घाव हो पाते हैं, ओके। जैसे हमारे मांस पे हड्डियाँ हैं बेटा, वो किससे ढकी हुई हैं, मांसपेशियों से ढकी हुई हैं, ठीक है, मांस से ढकी हुई हैं। तो इसी तरीके से ये सुबेरिन क्या करता है कार्य, ओके। अब क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं बेटा। फर्स्ट क्या, what are the protective tissue, where are they located in plants. तो बेटा ये कहाँ लोकेटेड होते हैं, तो tissues which protect the every part of the plant called protective tissue, they are located in every part of the plants like flower, leaves, root, stem etcetera, ठीक है, सभी में पाया जाता है ये। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बेटा ये कि write the two functions of epidermis, मतलब कि फंक्शंस लिखने हैं आपको, कार्य लिखने हैं एपिडर्मस के। तो एपिडर्मस क्या है बेटा, हमने अभी पढ़ा था, तो यहाँ पे आपको दिए गए हैं। Cuticle of epidermis control the transpiration, ये कर दो। दूसरा, epidermis cell of the root absorb water with the help of hair like extension called root, roots hair increase the water absorption capacity of the root. तो ये आप दोनों पॉइंट्स लिख दोगे इसमें, ठीक है।
अब बेटा थर्ड क्वेश्चन क्या है? Where is the stomata located in plant तो प्लांट में स्टोमेटा कहाँ पर लोकेटेड होता है और इसके क्या कार्य होते हैं? तो बेटा कार्य कहाँ से लिखोगे और ये मतलब कि होता कहाँ पे है, ये लिखोगे। Epidermis layer of leaves have the tiny pore like structure called stomata. ये तो ये हो गया कि ये लीव्स के अंदर होता है, या फिर सीधा लिख दो stomata is located in leaves, ठीक है। उसके बाद कार्य क्या है? Function of stomata is to exchange of gases C O two O two from the atmosphere. दूसरा they also help in transpiration. तो ये आपका तीसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब फोर्थ क्वेश्चन क्या है बेटा? Why is the cork hard? तो जो कोर्क होता है वो हार्ड क्यों होता है? What benefits do plant get due to this, और इसके क्या बेनिफिट होते हैं इसको? तो कोर्क हार्ड क्यों होता है बेटा? Due to deposition of suberin, a chemical substance produced by this tissue between the cells, the cell wall become thick and no intercellular space is left between them and cell become dead. तो इस वजह से क्या हो जाता है, सेल डेड हो जाता है और हार्ड हो जाता है। फिर इसका कार्य क्या है? Suberin make the bark and cork impervious to the gases and water, thus it protect the plant from the jerk and bound. तो ये सारा आप लिख दोगे इसमें दोनों पॉइंट्स, ठीक है। पहले वाले का क्या मतलब है, इसमें सुबेरिन होता है जो इसको हार्ड बनाता है। दूसरे का मतलब क्या है, ये हार्ड बनाता है तो इससे क्या होता है, इसमें एक्सचेंज नहीं हो पाता गैसेज और वाटर का, ठीक है, जो कि प्रोटेक्ट करता है फिर इसको किसी भी चीज़ से। अब बेटा ये थे आपके आज के क्वेश्चन, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आ गए होंगे। फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, और आपको पसंद आई तो इसको लाइक शेयर जरूर करना। इस वीडियो में इतना ही बेटा, अपना नेक्स्ट टॉपिक हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। Thank you.